तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मीठी पूरी की रेसिपी। ये पूरी आप बिना फ्रीज में रखे चार से पाँच दिन खा सकते हैं, कहीं सफ़र में ले जा सकते हैं, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और आज हम इसे हेल्दी तरीके से बनाएंगे। तो ये देखिए, एकदम गुब्बारे जैसी फूली फूली बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ मीठी पूरी। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पे मैंने रख लिया है एक बर्तन गैस पे और इसमें डाल दिया है मैंने एक कप पानी। यहाँ पे एक कप पानी डाला है मैंने, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से लीजिएगा। अगर मीठी पूरी की रेसिपी बहुत ज़्यादा बना रहे हैं तो पानी दो कप भी ले सकते हैं। हाफ कप मैंने यहाँ पे गुड़ का यूज़ किया है। मैंने पहले ही कहा था कि मैं ये पूरी हेल्दी तरीके से बनाऊंगी, तो मैंने यहाँ पे चीनी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है, गुड़ का यूज़ किया है। आप चाहते हैं चीनी का यूज़ तो कर सकते हैं। और यहाँ पे गुड़ आपके पास टाइम है तो वैसे ही नॉर्मल पानी में डाल के एक घंटे डेढ़ घंटे छोड़ दीजिए, अच्छे से घुल जाएगा। अगर टाइम नहीं है तो बस पाँच मिनट लगता है। एक कप पानी गर्म करिए और आधा कप गुड़ डाल दीजिए और ये अच्छे से पकने के बाद घुल जाता है। अब क्या करेंगे, गुड़ हमारा अच्छे से घुल चुका है, गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे और एक बड़ा सा बाउल लेंगे, इस पे रखेंगे स्टेनर और ये जो गुड़ वाला पानी है ना उसे छान लेंगे। यहाँ पे क्या होता है कि गुड़ में कोई भी गंदगी है तो वो यहीं पे निकल जाती है। ये देखिए, गुड़ बिल्कुल साफ था, गंदगी वगैरह नहीं थी। वैसे भी मैंने छान के इसे एक साइड में रख लिया है। इसे ठंडा होने देंगे और अब ये ठंडा हो चुका है तो चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। यहाँ पे लेंगे तीन कप गेहूं का आटा। आप इस रेसिपी को मैदे में भी बना सकते हैं, पर हेल्दी खाना चाहते हैं तो गेहूं के आटे में ही बनाइएगा। स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगी। तो यहाँ पे तीन कप गेहूं का आटा ले लिया है दोस्तों मैंने, ये देखिए। आटा लेने के बाद इसमें थोड़ी सी चीज़ें डालेंगे फ्लेवर के लिए। मैं यहाँ पे थोड़ी सी डालूंगी सौंफ, तो यहाँ पे साबुत सौंफ मैंने डाली है। आप इसके जगह पे कुटा हुआ इलायची पाउडर डाल सकते हैं। सौंफ का टेस्ट पसंद है तो सौंफ डाल लें, नहीं तो इलायची पाउडर। हाफ टी स्पून यहाँ पे सोडा डाला है, यानी मीठा सोडा डाला है। इससे ये जो पूरी है एकदम फूली फूली बन के तैयार होती है। आपके पास टाइम है तो रात को आटे को गूंथ के रख दीजिए और पूरी को सुबह बनाइए, पूरी एकदम फूली फूली बनेगी। अगर टाइम नहीं है तो हाफ टी स्पून मीठा सोडा डालिए, उसके बाद पूरी को फटाफट बना के रेडी कर सकते हैं। अब ये जो गुड़ का पानी है ना, इसे हम डाल देंगे। मैं पूरा का पूरा ही डाल रही हूँ क्योंकि आटा हमारा तीन कप है और पानी एक कप है, इसलिए मैंने पूरा डाल दिया है। अब इसे अच्छे से गूंथ लेंगे आटे को। तो पानी कम पड़ेगा तो थोड़ा सा पानी हमने ले लिया है उसी बाउल में और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंथेंगे। यह आटा बहुत ज़्यादा गीला होता है, आप इस बात का ख्याल रखिएगा, एकदम टाइट डो नहीं बनाइएगा, नहीं तो ये जो पूरियां हैं वो फूली फूली नहीं बनेगी। ये देखिए, इसे मैंने सात से आठ मिनट हथेली के पिछले हिस्से से अच्छे से गूंथा है, हल्का हल्का सा पानी डाल के। और अब देखिए पानी डाल के अच्छे से मैं गूंथ ले रही हूँ एक बार फिर से।
ये देखिए, अब एकदम नरम और soft डो तैयार हो जाएगा इस तरीके से गूंथने की वजह से और पूरियाँ हमारी फूली फूली बनेगी। मैंने यहाँ पे हाफ कप गुड़ का यूज़ किया है, आप चाहें तो एक कप गुड़ का यूज़ कर सकते हैं। आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो एक कप डालें। यहाँ पे हाफ कप गुड़ से ये रेसिपी बहुत हल्की मीठी बनेगी। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने आटे को अच्छे से गूँथ लिया है और ये जो हमारा मीठी पूरी का आटा है बिल्कुल तैयार है। अब इसे ढक के मैं एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। आपके पास टाइम है तो दो से तीन घंटे भी छोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पे एक घंटे के बाद इसे चेक करूंगी। ये हल्का सा फूल जाएगा। मैंने इसमें सोडा डाला है तो जल्दी फूल के तैयार हो जाएगा। तो एक घंटे हो चुके हैं, ये हल्का सा फूल भी गया है, आप देख पा रहे होंगे। अब इस तरीके से हम छोटी छोटी लोइयां बना लेंगे जैसे पूरी की बनाते हैं। ये पूरी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती। हमारे यहाँ इसे ठेकुआ भी बोलते हैं, मीठी पूरी भी बोलते हैं, पुआ भी बोलते हैं। आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस इसी प्रोसेस से सारी लोइयां कट करके तैयार कर लेंगे। अगर ये आटा आपके हाथ में चपक रहा हो तो थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा। तो ये देखिए, हल्का सा ऑयल लगा लेंगे हाथों में ना, तो ये जो लोइयां हैं ना बहुत अच्छे से बन के तैयार हो जाएंगी। ये देखिए, और सेम प्रोसेस से सारी लोइयां हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। जब आपका कुछ मीठा खाने का मन हो, बरसात का टाइम है, कुछ मीठा खाने का मन करता है तो फटाफट इन पूरियों को बनाइए। ये पूरियां किसी भी अचार या सब्जी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप इसे अचार के साथ भी खा सकते हैं और नहीं तो किसी भी मसाले वाली सब्जी के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। तो चलिए अब इन पूरियों को बेल लेते हैं। तो थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे यहाँ पे और उसके बाद इन पूरियों को रख के बेल लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से बड़े आसानी से ये बेल के तैयार हो जाती हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से बेल लिया है मैंने। छोटा छोटा ही बनाएंगे, बहुत बड़ा मत बनाइएगा। छोटी छोटी पूरियाँ होती हैं तो एकदम फूली फूली बनती हैं। ये देखिए, यहाँ पे इस तरह की पूरियाँ हम बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे सौंफ का यूज़ किया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो बहुत बारीक कट करके डाल सकते हैं। अब हमारा तेल हो चुका है गरम। गैस पे हमने तेल पहले ही चढ़ा रखा था और तेल अच्छे से गरम है। बहुत हाई गरम मत करिएगा, मीडियम गरम तेल चाहिए आपको। अब बस इस पूरियों को डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम थोड़ा सा इस तरीके से हिला लेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएं। ये देखिए, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा तेल में डुबोते रहेंगे तो ये अच्छे से फूलती रहेंगी। ये देखिए, तेल की हीट का आप ख्याल रखोगे तो ये पूरियां बहुत ही फूली फूली बनेंगी। ये देखिए, इस तरीके से फूली फूली पूरियां बनाने के लिए गैस को मीडियम रखिएगा। एक बार तेल अच्छे से गर्म करिएगा, उसके बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। इस तरीके से पूरियां एकदम फूली फूली बनेंगी और अंदर तक एकदम से पक के तैयार हो जाएंगी। ये देखिए, बस इसे अलट पलट के दोनों साइडों से अच्छे से सेकेंगे। जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब इसे हम निकाल लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे अब ये पूरियाँ अच्छे से पक के तैयार हो गई हैं और आप देख पा रहे होंगे कितनी फूली फूली बन के तैयार हैं। ये देखिए मैंने निकाल लिया है और बस दूसरा बैच फटाफट इसमें डालेंगे और तैयार करेंगे। ये देखिए इसी तरीके से फूली फूली पूरियाँ बना के कर लेंगे तैयार और इसे किसी भी चटनी सब्जी से एकदम बेहद टेस्टी लगती हैं। ये देखिए अब सारी पूड़ियाँ सेम प्रोसेस से हम तल लेंगे। इसे मीठी पूरी कहा जाता है, आप इसे क्या कहते हैं बताइएगा। और अब इन पूरियों को भी, इस बैच को भी हम निकाल लेते हैं और करते हैं गर्मा गर्म सर्व। तो चलिए सर्व कर लेते हैं इन पूरियों को। तो यहाँ पे देखिए मैंने पूरियों को कर लिया है सर्व और आप देख पा रहे होंगे कितनी अच्छी बनी है पूरियाँ। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए मैं पूरियों को तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से एकदम soft, जालीदार, फूली फूली बन के तैयार हुई हैं। ये देखिए तो इन बरसात के मौसम में ये पूरियाँ बहुत अच्छी लगती हैं, ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं एक नए दिन और एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।